हेलो फ्रेंड तो आज हम अपना व्लोग स्टार्ट करते हैं मैं दो दिन के बाद क्लास आई हूँ तो मैंने सोचा आज फिर से व्लोग बनाते हैं आज हमारे दो तिन फ्रेंड नहीं आए हैं हम कमी लोग हैं तो यह हम वर्काउट करते हुए करंजी हमेशा हम लोगों को लीड करती हैं वो ही हम लोगों को सारी एक्सेसाइस वगरा के बारे में बताती हैं और वो ही हमें एक्सेसाइस कराती हैं हमेशा और बीच बीच में वो कुछ ऐसी बाते बोलती रहती हैं कि बस उन्हें सुन-सुन कि बस डांस भी अच्छे से आ जाए बोड़ी में इतने बड़े तरीके से हम लोगों को वर्क आउट कराती है वो और मैं तो नीचे तक जा भी नहीं पाती हूं पर थंग से कर भी नहीं नहीं पाती लेकिन फिर नवी वो कराती रहती है कि करना है तो करना है बस बहुत अच्छे से हम लोगों को बर्काउट कराती है और बड़े फन के साथ कराती है मेरे पैरों में बहुत दर्दा इस वाली एक्सरसाइज को करते समय क्योंकि मेरे पैरों में बहुत कई दिन पहले से हो रहा था और सर ने बोला है कि आपका बैली फैट ज्यादा है तो आपको यह वाली एक्सरसाइज करनी पड़ेगी तो इसलिए मैं यह एक्सरसाइज कर रही हूँ और यह हमारी सरोजी वर्टरफलाई उड़ाती हुई अब यह स्ट्रेशिंग करेंगी बस इन्हें अपनी स्प्रेट खोलनी है धीरे धीरे करके और मैं थक चुकी हूँ इसलिए मैं लेट गई हूँ और यह हमारी करणी जो की सूपर धमाका है एकदम परफेक्ट वाली है और बहुत अच्छे से करती है यह क्या क्या कर देती है पता हे नहीं चलता इन्हें देखके लगता है कभी कभी कि मैं भी यह कर पाऊंगी या नहीं पर लेकिन ये बोलती है कि सब कर लोगे बस तो हमारा वर्काउट हो चुगा है अब हम डांस करेंगे जो कि नीघना करता है तो फिर नहीं करें तो हमारा काना है सब लोगों करने के बादर थोड़ा सारेस्ट करेंगे तो चलों कि लूग लुगाना करते हैं कि ये घुते से बार ये सिका नचा आचा ये का ना आगा संगा झार ये रितना कि भा उन् मन जड़ी पिरा टो ये लिदा झाल वर्प बहों मन भाई झाल कि ये लिदा झाल सुल रहुत कि ये लो दूशे लिछार तो हमारी क्लास हो गया और अब हम घर के निए लिए निकल रहे हैं सारे चलो ठीक अब मैं आपको आगे मिलती हैं ओके पाई